हलो दोस्तो मेरा नाम मनिश्क पषबार गुद्ता है और आप देखरें गुद्ता जी टेक्निकल चैनल दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपका जीो का 심 है अगर गुम हो जाता है तो उसका प्रोसेस चेंज हो चुका है और किस तरीके का प्रोसेस है यह इ प्रोसेस से आपको वह सी मिलने वाला है तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं तो इसका प्रोसेस चेंज हो चुका है पहले क्या था सुप्रीम कोड का अडर आया सुप्रीम कोड का अडर आया कि आप थम लगा के कोई भी सिम नहीं ले सकते हैं अब यहाँ पे जियो के तरफ से आ गया है कि पेपर कैफ आपको भरना होगा वहाँ पे आपका नंबर लगेगा वहाँ पे आपका अधार काट का फोटो कॉपी जरोक्स जो भी रहेगा वहाँ पे आपके आईडी के प्रूप पे लगेगा आप पेंकार भी दे सकते हैं आप ड्राइवे लैसिंस भी दे सकते हैं आप आप पास्पोर्ड भी दे सकते हैं दोस्तों तो इस तरीके से आपका सिम रिप्लेस्मेंट होगा जो रिप्लेस्मेंट करना रहेगा दोस्तों तो इ तो दोस्तो इस वीडियो में मैं सारा information आपको देने वाला हूँ कि अगर आपका sim कभी गुम हो जाए या कहीं खो जाए या misplace हो जाए या तूड जाए तो आपको किस प्रोसेस से जियो स्टोर पे जाना है और किस तरीके से आपको जियो का sim डिपलेसमेंट कराना है तो दोस्तो इस वीडियो में मैं सारा information आपको देने वाला हूआ तो दोस्तों अगर आप जियो इस्टोर पे जाते हो अगर आपका सिम गुम हो जाता है अगर आपका सिम तूड जाता है जियो का सिम आपका तूड जाता है गिर जाता है या हो जाता है कहीं या कुछ भी खराब हो जाता है स्क्रेच आ जाते हैं सिम पे अगर खराब हो जाता ह तो आपको जियो इस्टोर पे जाना पड़ेगा, एक passport size photo लेना रहेगा, और एक ID proof का photo copy लेना रहेगा, तो वो चीज लेके आपको जियो इस्टोर पे जाना रहेगा, और जैसे आप जियो इस्टोर पे जाएंगे, वहाँ पे आपका ID लिया जाएगा, और एक photo लिया जाएग और उस बेस पे आपको यह SIM दिया जाएगा, तो पहले क्या होता था कि जब fingerprint था, जब Supreme Court ने मना नहीं किया था, जब Supreme Court का band नहीं था, तो आपका SIM 5 मिनट के अंदर चालू होता था, मगर अभी यह process लंबा हो गया है, जैसे कि आप SIM का, अगर आपका SIM गुम हो गया, तो आपक प्रूफ लेके जाएं, जिसका फोटो कॉपी आप करा लें, और कराने के बाद जियो इस्टोर में जाएं, और वहाँ से बोले कि यह मेरा नंबर है, यह गुम हो गया है, यह मेरा नंबर कुझे चेहिए, तो वहाँ पे आपको उस तरीके से आपको नहीं आप जाते थे, थ देख रहे हो दोस्तों, तो आप यह समझ लो कि आपको अगर रिप्लेस्मेंट सिम कराना है, तो इस तरीके का प्रोसेस रहेगा, और आपको यह प्रोसेस पे ही आपको सिम रिप्लेस्मेंट करके मिलेगा, तो दोस्तों अगर यह वीडियो हमारा पसंद है, तो प्लीज हमा